आरंब में परमेश्वर ने संपून स्रिष्टी की रचना की उन्होंने आकाश, पृत्वी और उसमें जो कुछ है उसे रचा जब हम देखते हैं कि परमेश्वर में क्या-क्या रचा है तो हम आश्चरी चकित रह जाती है जो कुछ परमेश्वर में रचा वुस्जब अच्छा था हर वस्तून की महानता, भलाई और सामर्थे को प्रकट करती है परमेश्वर ने विभन्न प्रकार के बेड़ पौधे, जन्तू और पशुपक्षी बनाए तब उन्होंने मिट्टी लेकर पहले मनुष्य को बनाया और उसके नथुनों में जीवन भूंका पहला मनुष्य आदम कहलाया तब परमेश्वर ने आदम की पसली निकाली और उससे स्त्री को आदम की पतनी और साथी होने के लिए रचा उसे हवा नाम दिया गया परमेश्वर ने अपने स्वरूप में स्त्री और पुरुष रचा इसलिए वह उनके साथ मिल जुलकर रहने का आनंद उठाते वो बगीचे में आनंद से उनकी उपस्थिती में रहते थे जो परमेश्वर ने उनके लिए रचा था बगीचे को अधन की वाटिका कहा गया वहाँ कोई पीड़ा या मृत्यू नहीं थी परमेश्वर ने आदम से कहा तुम हर एक पेड़ का फल खा सकते हो केवल एक को छोड़ कर अगर उसका फल खाओगे तो तुम निश्चे ही मर जाओगे परन्तु एक दिन शैतान जो दुष्ट आत्माओं का प्रधान है उसने हवा को परिच्छा में डालने की कोशिश की उसने फल तोड़ा और कुछ खाया और उसने अपने पती को भी खिलाया उस सीक्षण परमेश्वर के साथ उनका संबंध तूट गया क्यूंके परमेश्वर पवित्र है और उनकी आग्या तोड़ने वाले उनकी उपस्तिती में नहीं रह सकते परमेश्वर ने आदम और हवा को अधन की वाटिका से बाहर कर दिया उन्होंने परमेश्वर की आग्या को नहीं माना इसलिए उन्हें लज्जित होना पड़ा उसके परिणाम स्वरूप आदम, हवा और उनका सारा वंश, दुख और मृत्यू के भागिदार हुए लेकिन परमेश्वर बहुत दयालू है उन्होंने मनुश्य से प्रेम करना नहीं छोड़ा उन्होंने मनुश्य को फिर से अपनी संगती में लाने का रास्ता पहले से ही तयार कर लिया था पवित्र शास्त्र में परमेश्वर ने अपनी इस योजना को प्रकट किया जिसके द्वारा वे मनुश्य को उस दंड से जिसके वे लायक हैं बचाएंगे और उनके पाप और लच्चा को दूर करके अपनी संगती में वापस लाएंगे भविश्य वक्ता अबराहम पर उन्होंने अपनी इस योजना का एक भाग प्रकट किया अबराहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और उनका आधर किया परमेश्वर ने उसे आशिष्ट देने की प्रतिग्या की और कहा कि उसके द्वारा वो सब राष्टों के लोगों को आशिष्ट देंगे परमेश्वर ने उससे प्रतिग्या की कि वे उसके वंच को सागर तटकी रेद के कणों और आकाश के तारों के समान कर देंगे अबराहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और परमेश्वर ने उसके इस विश्वास के कारण उसे धर्मी ठहराया और लोगों ने उसे परमेश्वर का मित्र माना एक दिन परमेश्वर ने अबरहम की परिक्षा ली कि वो उन पर विश्वास करता है या नहीं और उनकी आग्याओं को मानता है या नहीं परमेश्वर ने उससे अपने बेटे की बली देने को कहा अबरहम जानता था कि इस एक पुत्र के द्वारा परमेश्वर ने वादा किया है कि वो उसे बहुत बड़ा वंच देंगे फिर भी उसने परमेश्वर पर विश्वास किया और उनकी आग्या मानी इसलिए अपने बेटे को परमेश्वर के लिए बली चड़ानी की तैयारी कर ली अबराहम ने अपना खंजर उठाया लेकिन तभी परमेश्वर ने कहा अबराहम बालक को नुकसान ना पहुचा मैं जानता हूँ तु मेरा भै मानता है और मेरी आग्याओं को मानने के लिए तैयार है तब अबराहम ने अपने पास एक मेंढ़ा देखा जो अपने सीन से ज़ाडियों में फसा हुआ था अबराहम ने उस मेंढ़े को लिया जो परमेश्वर ने दिया था और परमेश्वर के लिए उसे अपने पुत्र के बदले बली चड़ाया जब परमेश्वर ने अबरहम की बेटे की जगे मेंधा उपलब्द कराया उन्होंने लोगों के लिए अपने महान प्रेम को प्रकट किया उनका प्रेम उस अच्छे पिटा के प्रेम जैसा है जो अपने पुत्र से प्रेम रखते हैं इस घटना के द्वारा परमेश्वर ने ये प्रकट किया कि वे मनुश्यों के बदले एक बली उपलब्द कराएंगे। बहुत समय पहले परमेश्वर ने भविश्य वक्ताओं पर ये प्रकट किया कि वे एक पाप रहित व्यक्ति को आदम के वन्शजों के बदले मरने के लिए भेजेंगे और उनके पाप और लच्चा को दूर करेंगे। एक महान बलिदान के द्वारा वे उनके लिए जो उन पर विश्वास करेंगे एक मार्ग तयार करेंगे कि वे परमेश्वर के साथ हमेशा के लिए मेल मिलाब से रह सकें। भविश्य वक्ताओं ने इस व्यक्ति को मसीह कहा, उन्हों ने कहा कि परमेश्वर मसीह को अपने लोगों को बचाने के लिए भेजेंगे और वे उनके राजा होंगे और परमेश्वर के नाम से हमेशा उन पर राज्य करेंगे. उनके आने से कई सौ साल पहले भविश्य वक्ताओं ने बताया कि मसीह क्या क्या करेंगे और उनके साथ क्या होगा. भविश्य वक्ता दाउद ने कहा कि परमेश्वर मसीह के बारे में ये घोशना करेंगे कि तू मेरा पुत्र है. यशाया भविश्य वक्ता ने कहा कि एक कुवारी गर्भवती होंगी और एक पुत्र उत्पन होंगे उनका वो पुत्र परमेश्वर का अनंत वचन हो गा जिसे परमेश्वर ने कुवारी के गर्ब से मनुश्य की रूप में संसार के सम्मुख प्रकट करने के लिए भेजा भविश्य वक्ताओं ने ये भी लिखा कि मसी का जन्म बैतलहम में होगा उन्होंने भविश्य वानी की कि वो येरुशलाम में उनके राजा के रूप में प्रविश करेंगे उन्होंने ये भी लिखा कि तीस चांदी के टुकडों के बदले उनका एक नस्दी की मित्र उन्हें धोका देगा भविश्य वक्ताओं ने कहा कि मसी अपनी जीवन का बलिदान करेंगे लेकिन परमेश्वर तीसरे दिन उन्हें मृतिकों से जीवित कर देंगे भविश्य वक्ताओं ने मसी को मनुष्य का पुत्र कहा और बताया कि वे दोबारा आएंगे बादलों पर और परमेश्वर की उपस्थिती में प्रवेश करेंगे और परमेश्वर उन्हें सब लोगों और राष्टों के उपर हमेशा के लिए अधिकार देंगे 2000 वर्ष पहले एक ऐसे ही व्यक्ति संसार में रहते थे जिनका नाम यीशू था क्या यीशू का जीवन उन सब बातों को जो भविश्य वक्ताओं ने मसी के बारे में कहीं पूरा करता है ये फिल्म ये बताती है कि यीशू कौन है और उन्होंने क्या कहा और क्या किया जैसा धर्म शास्त्र में लिखा है इस फिल्म में कलाकार ने यीशू का पात्र निभाया है वैसे तो कोई भी इस कारे के योग्य नहीं लेकिन इस फिल्म को इसलिए बनाया गया कि लोग येशु के बारे में और उनके जीवन के बारे में जान सकें और उस आशीश को जिसकी प्रतिग्या परमेश्वर ने की है प्राप्त कर सकें. प्रियर थियो फिलिस मैं आपको क्रमानुसार उन सभी घटनाओं के बारे में लिख रहा हूँ जो हमारे बीच घटीं ताके आप हर बात के बारे में संपूर्ण सत्य को जान सकें. जिन दिनों अगस्तुस कैसर रोम का शासक और महान हेरोदेस यहूदिया का राजा था, परमेश्वर ने नासरत शहर की एक कुवारी के पास जिब्राइल स्वर्गदूद को बहेजा। उस कुवारी का नाम था मरियम। है भी इतना हो मरियम। आप पर परमेश्वर का नुग्रह हुआ है। आप गर्वती होंगी और एक पुत्र उत्पन्न होंगे। और आप उनका नाम येशु रखता। ये कैसे हो सकता है। मैं तो कुवारी हूँ। पवित्र आत्मा पर उत्रेगा। इस कारणवे पवित्र बालक परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। तधा उनके राज्य का कभी अंतना होगा। मरियम यहुदिया के एक नगर अपनी चचेरी बेहन इलिशिबा के पास गई। जो स्वैम अध्भुत रूप से गर्भवदी थी। इलिशिबा। मरियम। बेहन मरियम। हाँ। तुम सबस्त्रियों में धन्य हो। धन्य है वो बालक जो तुम जनोगी। कि जैसे ही मैंने तुम्हारा प्रणाम सुना, बच्चा आनन से मेरे गर्भ में उचल पड़ा। मेरा प्राण प्रभु की स्तुति करता है। और मेरी आत्मा मेरे उधार करता परमेश्वर में खुश हुई। अब से सब युग के लोग मुझे धन्य कहेंगे। नासरत नगर के सब लोग सुनो कि कैसर अगस्तुस की आग्या से गलील और यहुदिया प्रांथ के सभी निवासियों की गिंती होगी। इसलिए सभी लोगों को अपने वतन में जाकर शीग रही नाम दर्श करवाना होगा। और मरियम अपने मंगेतर यूसफ के साथ नाम लिखाई के लिए यहुदिया के नगर बेतलहम गई। पर बेतलहम में उन्हें ठैरने की जगे ना मिली। उन्हें के विल गौशाला में ही जगे मिल सकी। देश के उस भाग में कुछ चरवा है। रात के समय अपनी भेडों की देख भाल कर रहे थे। तब ही परमेश्वर का स्वर्गदूद प्रकट हुआ और परमेश्वर के तेज ने उन्हें घेर लिया। आज के दिन डाउत के नगर में तुम्हारे लिए एक उधार करता जन्मे हैं। अर्थात मसीह रभू। चर्वाहे शीग्रही चर्णी में जन्मे नवजाच शिशु को देखने चल पड़े। वे उन प्रथम लोगों में गिने गए जिन्होंने कुमारी माता द्वारा उधार करता के जन्म का सुसमाचार फैलाया। एक हफ़ते बाद जब बालक के खतने का समया आया तो उसका नाम यशु रखा गया। मेरी आखों ने आज आपके उधार को देख लिया है। ये बालक परमिश्वर का चुना हुआ है। तुम दोनों को आशिश मिले। मुसा की विवस्थानुसार जब विधर्मिक करतव्यों को पूरा कर चुके तो येरुशलम से वापस नासरत लोटा है। जब येश्व बारावर्ष्ट के हुए तो मर्यम और यूसुफ उन्हें फसे के पर्व के लिए येरुशलम ले गए। लोटते समय उन्होंने सोचा के बालक येश्व उनके साथ है परंतु येश्व पीछे ही छूट गए थे। उन्हें ढूनने के लिए वापस शहर लोटे और तीसरे दिन येश्व को आराद नाले में धार्मिक गुरूओं के साथ वारता लाप करते पाया। ये किसका पुत्र है जो ऐसे प्रशन पूछता है। हम नासरत से हैं। हमने सोचा ये हमारे साथ ही है। किरपे आप इसे ख्षमा कीजिए। बालक येश्व की बातों ने सब को चकित कर दिया। बेटा तुमने हमारे साथ ऐसा क्यूं किया। तुम्हें ढूंते ढूंते तुम्हारे पिताजी और मैं कितने चिंतित थे। आप मुझे क्यूं ढूंते थे। क्या आप नहीं जानते कि मुझे परमपिता के कालियों को पूरा करना है। और ये शून के साथ नासरत लाते और परमेश्वर इवं मनुष्य के अनुग्रह में बुद्ध्य और शरीर से बढ़ने लगे समराट तिबिर्यूस के राज्ज के पंद्रहवें वर्ष में पैंतुस पिलातुस यहुद्या का शासक था और हिरोदेस गलील का राजा हन्ना और कैफा महायाजग थे रेगिस्तान में परमेश्वर का बचन यहुन्ना को प्राप्त हुआ और वे यर्दन नदी के आसपास के प्रदेशों में पापों की ख्षमा धथा पश्चाताप के बप्तिसमे का प्रचार करने लगे अपने पापों से पश्चाताप करो और बप्तिसमा लो तो परमेश्वर तुमारे पाप शमा करेंगे जैसे यशा या भविश्यवक्ता की पुस्तक में लिखा है रेगिस्तान में कोई पुकार रहा है प्रभू के लिए मार्ग तैयार करो प्रभू की यात्रा के लिए सीधा मार्ग बनाओ हर एक घाटी अवश्य भरी जाए हर एक पहाड और तीला समतल किया जाए तेड़े मेड़े मार्ग सीधे करो और उबण खाबण मार्ग सपाट और सारी मानव जाती परमेश्वर के उद्धार को देखेगी हम क्या करें? हाँ हमें बताए हम क्या करें? ए साप के बच्चो! बताइए हम क्या करें? हमें बताए हम किस मारग पर जाए? अगर किसी के पास दो कमीजे हैं वो एक उस मनुष्य को दे जिसके पास नहीं है और जिसके पास भोजन है वो अवश्य बाटे हे गुरू हम चुंगी लेने वाले हैं हम क्या करें निर्धारित से अधिक चुंगी तुम मत लो और हमें बताएं हमें क्या करना चाहिए किसी से भी जबरंधन मत लो और न किसी पर जूठा दोश लगाओ अपनी कमाई में संतुष्ट रहो हमें बताएं क्या आप मसी हैं मैं तुम्हें पानी से बप्तिस्मा देता हूँ परंतु एक आ रहे हैं जो मुझे कहीं अधिक महान है मैं तो उनके जूतों के बंधन खोलने लायक भी नहीं वे तुम्हें पवित्रा आत्मा और आख से बप्तिस्मा देंगे उनका सूप उनके हाथों में हैं ताकि वे गेहों को भुसी से अलग करके अपने खत्ते में रखें और पवित्रा आत्मा कबूतर के रूप में येशु पर उत्रा और स्वर्ग से आवाज आई तुम मेरे प्रियपुत्र हो मैं तुम से प्रसन्न हूँ लगभग तीस वर्ष की आयू में येशु ने अपनी सेवा आरंब की पवित्रात्मा से परिपूर्ण येशु यर्दन से लौटे आत्मा से प्रेरित वो चालीस दिन तक बयाबान में रहे जहां शैतान उनकी परिक्षा करता रहा इस बीच उन्होंने कुछ नहीं खाया तब शैतान ने उनसे कहा यदि आप परमेश्वर के पुत्र है तो इस पत्थर को रोटी बन जाने किया गया दे ये लिखा है मनुश्य के वल रोटी ही से नहीं पर परमेश्वर के हर बचन से जिवित रहेगा तब शैतान उन्हें उचे स्थान पर ले गया और पल भर में जगत के सारे राज्य दिखाए ये सब अधिकार और वैभव मैं आपको दूँगा ये सब मुझे सौंपा गया है और जिसे मैं चाहूँ उसे ये सब दे सकता हूँ यदि आप मुझे प्रणाप करें तो ये सब आपका हो जाएगा ये भी लिखा है कि तुम प्रभु अपने परमेश्वर के उपास ना करो और तुम केवल उन्ही की सेवा करो फिर शैतान उन्हें यरुशलम आराधना लेके गुम्बत पर ले गया यदि आप परमेश्वर के पुत्र है तू अपने आपको यहां से घिरा दे क्योंकि पवित्र शास्तर में लिखा है कि परमेश्वर अपने स्वर्ख दूदों को आगया देगे कि वे आप की रक्षा करें वे आपको हाथो हाथो ऊठालेंगे ताकि आप बेपाउं को पथर से ठेज तक न लगे दर्म शास्तर कहता है तुम प्रभु अपने परमेश्वर की परिक्षा न करो फिर ये शू नासरत आये जहां वो पले बढ़े थे कैसी हो अच्छी हो सब्बत यानि विश्राम के दिन नियमा नुसार वे आराधना ले गए और उन्हें यशाया बविश्वक्ता की पुस्तक से एक भाग पढ़ने को कहा गया परमेश्वर का आत्मा मुझ पर है क्योंकि उन्होंने मुझे दीनों को शुप संदेश सुनाने के लिए चुना है उन्होंने मुझे भेजा है कि मैं बंदियों को मुक्ती और अंधों को द्रिश्टी पाने का संदेश दू सताय हुए लोगों को मुक्त करने के लिए और ये घोशणा करने के लिए कि समय आ गया है जब परमेश्वर अपने लोगों को बचाएं आज धर्मशास्त्र का ये लिख पूरा हुआ जैसा तुमने अभी सुना क्या परमेश्वर का वचन सच्चा ठरा ये प्रतिग्या तो केवल मसीह ही पूरा कर सकते हैं इस प्रकार येश्व ने अपना परिचय परमेश्वर द्वारा अभिशिक्त संसार के उद्धार करता के रूप में दिया परंतु यहूदियों ने उन्हें मसीह स्विकार नहीं किया उन्हें लोगों ने पहाड़ी से गिराना चाहा परंतु वो भीर से निकल कर अपनी राह चले गए और गलील के नगर कफर नहुम पहुँचे उस समय देश रोमी सामराज्य के अधीन था और लोग उनके अध्याचार से छुटकारा पाने के लिए मसीहा की प्रतीक्षा में थे तुम्हें शानती मिले आपको भी स्वामे तुम्हारी नाव में आ सकता हूं शिमॉन क्यों नहीं कि येश्यों में छोटन नहीं जा रहे हैं स्वामी हमें कुछ बताईए हमें कुछ बताएं प्रभु येश्यों हमें उप्तेश दें एक बार दोव्यक्ति प्रार्थना करने मंदिर गये एक धार्मिक गुरु और दूसरा चुंगी लेने वाला था धार्मिक गुरु अलग खड़ा होकर यू प्रार्थना करने लगा परमेश्वर मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि मैं दूसरों की तरह लालची बैमान और व्यभिचारी नहीं मैं आपका धन्यवाद करता हूं कि मैं इस चुंगी लेने वाले जैसा नहीं सबता हमें दो बार उप्वास रखता हूं आमदनी का दस्वांश आपको देता हूं परंतु चुंगी लेने वाले ने दूर ही खड़े होकर स्वर्ग की और आखें उठाए बिना अपनी छाती पीट-पीट कर ये कहा हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर मैं तुमसे कहता हूं धार्मिक गुरू नहीं परंतु यही चुंगी लेने वाला परमेश्वर की दृष्ट में धर्मी ठैरा और अपने घर गया जो अपने आपको बड़ा मानेगा, वो छोटा किया जाएगा, परंतु जो अपने आपको छोटा मानेगा, वो बड़ा किया जाएगा अपनी नाओं को वहाँ गहरे पानी में ले चलो, और अपने साथियों के साथ मशलियों के लिए जाल डालो ओ स्वामी हमने सारी रात कड़ा परिश्रम किया परंतु कुछ न पकड़ा यदि आप कहते हैं तो मैं जाल डाले देता हूँ याकूब योहन्ना याकूब योहन्ना अपनी नाव इदर दे और हमारी सायता करो चल्दी हम नहीं आ सकते बहुत ताम है याकूब यह वास काफी है इतनी मचलिया बहुत है प्रभू मेरे पास से चले जाईए मैं एक पापी मनुष्य हूँ तुम डरो मत अब से तुम लोगों को मेरे पास लाओ दे मेरे पास आओ और मेरे वचन सुनो मेरी मानो और तुम जीवन पाओगे प्रभू को खोजो जब तक वो मिल सकें उन्हें पुकारो जबके वो पास है दुष्ट अपनी दुष्टता और अधर्मी अपने बुरे विचार छोड़कर परमेश्वर के पास आएं और वे उन पर दया करेंगे और उन्हें पूर्ण शमादान देंगे तुम आनंदित रहोगे और तुमें शान्ती मिलेगी वे आ रहे हैं वे यही हैं देखो येशू येशू मेरी एक लौती बेटी को बचा ले प्रभू मुझ पर दया करे येशू तुम्हारी बेटी नहीं रहे इसलिए गुरू को कष्ट मादे डरो नहीं विश्वास रखो वो ठीक हो जाएगे करता है ये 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 अथए है ये ये की आएगे ये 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 येवश्वास तुम्रूमेट वो मरी नहीं है वो तो बस सो रही है बेटी उठो इसे कुछ खाने को दो ध्यान रहे यहां जो हुआ है किसी से न कहना उसके बाद उसने चुंगी लेने वाले मत्ती लेवी को चुंगी स्थल पर बैठे देखा मेरे पीचे हो मेरे तेखा और येशू प्रार्थना करने पहाडी पर गए, जहां वे सारी रात परमेश्वर से प्रार्थना करते रहे. और अगले दिन उन्होंने बारा शिष्यों का अभिनन्दन कर उन्हें प्रेरित कहा. शिमॉन जिसे उन्होंने पत्रस नाम दिया. और उसका भाई आंध्रियास, याकूब, और युहन्ना, फिलिप्पुस, और बर्तुलमे, और मत्ती, और थोमा, याकूब हल्फई का पुत्र, और शिमॉन जो जलोतिस कहलाता था, यहुदा जो याकूब का भाई था, और यहुदा इस क्रियो थी जो विश्वास गाती निकला. धन्य हो तुम जो दीन हो, परमेश्वर का राज्जित तुम्हारा है, धन्य हो तुम जो भूखे हो क्योंकि तुम तृप्त किये जाओगे, धन्य हो तुम जो रोते हो, तुम हर्शित होगे, धन्य हो तुम जब लोग धिक्कारें, नकारें और अपमानित करें, और मेरे कारण तुम्हें बुरा कहें, जब ऐसा हो तो तुम आनंदित और मगन होना, क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है, उनके पूर्वजों ने भी भविश्य वत्ताओं के साथ ऐसा ही किया, सत्रा, अठा, उन्नीस, बीस, मेरे पास बस इतना ही है, क्या मतलब तुम्हारा इतना ही है तुम्हारे पास? तुम्हें आराम का जीवन बिता लिया? जो धनीना बनना चाहे वो कोई पागल ही होगा. हाए तुम पर जो अब हसते हो, तुम रोगे और विलाप करोगे. अफसोस जब लोग तुम्हारी बड़ाई करें, क्योंकि उनके पूरवजों ने भी जूठे बविश्वक्ताओं के लिए यही किया. पर मैं तुम लोगों से कहता हूँ, शत्रूं से प्रेम रखो. ख्रिना करने वालों का बहला करो. जो श्राब दे उन्हें आशीश तो. बुरा करने वालों के लिए प्रार्थ ना करो. तुम्हारे एक गाल पर कोई थपड मारे, तो उसकी और दूसरा भी फेड़ दो. कोई तुम्हारा अंगर खा ले, तो अपनी कमीज भी उसे दे दो. किसी भी मांगने वालों को मना मत करो. यदि कोई तुम्हारी वस्थ तो ले ले, तो उसे वापस मत मांगो. तुम वही करो, जैसा व्यवहर तुम दूसरों से चाहते हो. यदि तुम अपनों से प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हो, तो तुम्हें आशीश क्यों कर मिलेगी? पापी भी अपने प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हैं, और यदि स्वयम पर भलाई करने वालों की भलाई करते हो, तो तुम क्यूं कर आशिश पाओगे? पापी भी ऐसा ही करते हैं? वे ऐसे कैसे चूज़ते हैं? वो उसे कैसे बाद कर सकता है? पेशर नहीं, शत्रूं उसे प्रेम रखो उनका भला करो उधार दे कर वापसी की आशा न रखो तब तुम्हें बड़ा प्रतिफल मिलेगा तुम परम प्रधान परमेश्वर की संतान ठैरोगे वो दुष्टों और आभारन मानने वालों पर भी क्रिपालू है डयावन्त बनो जैसा तुम्हारा परम पिता डयावन्त है येशु, हमें बचाईए आरोप मत लगाओ तो तुम पर भी नहीं लगेगा दोश मत लगाओ तो तुम पर भी दोश नहीं लगेगा क्षमा करो तो तुम्हें भी क्षमा मिलेगी प्रभू, हमें अपने मार्ग पर चलाएं। दो, तो तुम्हें में दिया जाएगा। जिस नाप से नापोगे, उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। अंधा अंधे को मार्ग नहीं दिखा सकता। ऐसा करने पर दोनों ही गड़े में गिरेंगे। अपने भाई की आग के तिनके को क्यों देखते हो जबके अपनी ही आग का लठा नहीं देख पाते। प्रभू, हमारा मार्ग दर्शन करें। प्रभू, हमें आपकी आवश्यक्ता है। धन्य है वो माता जिन्होंने आपको जनम दिया और पाला। पर वे कितने धन्य हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। मैं इस व्यक्ति को जानना चाहूंगा। तुम्हारा क्या खयाल है। वे मसी हैं। इस धर्मगुरु ने यशु को रात्री भोज पर बुलाया। यशुन के घर गए और बुहुजन करने बैठे। चलो बच्चो यहां से चले जाओ। तुमने सुना नहीं। जाओ। बड़े शरार्ती हैं यह बच्चे। यह यहां क्या कर रही है। यह कर क्या रही है। यह कर क्या रही है। यदि यह मनुष्य सचमुच कोई भविश्य वक्ता होता तो जान लेता कि यह इस्तरी कैसी है जो से छू रही है। वो जानता कि वो कैसा पाप में जीवन जी रही है। मैं जानता हूँ कि यह इस्तरी कौन है शिमौन। मैं तुम्हे एक बात बताता हूँ। किसी महाजन के दो कर्सदार थे। एक पर पांच सो और दूसरे पर पचास रुपय का कर्स था। दोनों ही कर्स चुकाने की स्थिती में नहीं थे। उसने दोनों का कर्स माफ कर दिया। उससे अधिक प्रेम कौन करेगा। मरे खयाल से जिसका अधिक कर्द माफ हुआ हूँ। तुमने ठीका, इस सित्तरी को देखो। मैं तुम्हारे घर आया, तुमने मुझे बैर दोने के लिए पानी भी नहीं दिया पर इसने आसूंसे मेरे बैर दोकर अपने बालों से पोचा तुमने चुम्बन से मेरा भी नंदन नहीं किया पर जब से मैं आया हूँ तब से इसने मेरे पाउं चुमना न छोड़ा तुमने मेरे सिर पर तेल नहीं मला पर इसने मेरे पाउं पर इत्रो डेला है मैं तुमसे कहता हूँ कि इस इस्त्री का तिदिक प्रेम सिद्ध करता है कि इसके पाप जो बहुत तिक ख्षमा हुए पर जिसे थोड़ी ख्षमा मिली वो थोड़ा ही प्रेम करेगा तुम्हारे बाप ख्षमा हुए तुम्हारे विश्वास में बचा लिया शांती से जाओ प्रभु येशु जगे जगे परमिश्वर के राज्य का शुवसंदेश देने लगे उनके साथ थे बारा शिष्य और दुष्ट आत्माओं से मुक्त की गई कुछ स्त्रिया मरियम जो मग्दलीनी कहलाती थी योअन्ना जिसका पती खोजा हैरिदेश के दरबार में भंडारी था और सुसन्ना गलील के शासक हैरोदेश ने यहुन्ना बप्तिस्मा देने वाले को बंदी ग्रह में डलवा दिया क्योंकि योअन्ना ने उसके द्वारा अपनी भावी से विवाह की निंदा की थी का हो? किसी और की प्रतीक्षा करें गुरुजी गुरुजी यहुन्ना बप्तिस्मा देने वाले ने हमें यह पूछने भेजा है क्या वही है जो आने वाले थे या हम किसी और के आने की प्रतीक्षा करें जो कुछ तुमने देखा और सुना जाकर यहुन्ना से कहो अंधे देख सकते हैं लंगड़े चल सकते हैं धन्य है वे लोग जो मुझ पर संदेह नहीं करते हैं किरुपया मुझे उठा लीजिए आजाओ मेरे कंदेपे अब तुम देख सकते हो हां मैं येशु को देख सकता हूं एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला बोते हुए कुछ बीज मार के किनारे गिरे और रौंट आले गए और पक्षियों ने उन्हें चुग लिया और कुछ पत्रीली भूमी पर गिरे जब वो उगे तो पानी न मिलने के कारण वे सब मुर्चा गए और कुछ जाडियों के बीच में गिरे जाडियों ने साथ साथ बढ़कर उन्हें दबा दिया परंतु कुछ बीज अच्छी भूमी पर गिरे और सभी पौदों ने उग कर फल दिया प्रत्य एक ने सौ गुना गुरुजी जब भीड जमा होती है तो अब उधारनों में क्यो बाते करते हैं परमेश्वर के राज्य के रासियों का ज़्यान तुम्हें दिया गया है परंतु औरों को उधारनों में सुनाए जाता है क्योंकि वो देखते हुए भी नहीं देख पाते और सुनते हुए भी नहीं समझते इस सुदाहरण कार्थ ये है बीज परमेश्वर का वचन है मार्क के किनारे गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं जो वचन सुनते हैं पर शैतान आकर उनके मन में से वचन चुरा लेता है ताके वे विश्वास करके कहीं मुक्ति न पालें पत्थरीली भ्हूमी पर गिरे बीज उन्हें दर्शा आते हैं जो वचन सुनकर आनन्द से ग्रेंड करते हैं पर जड़ नहीं पकड़ाते हैं वो कुछ देर तक विश्वास करते हैं और परीक्षा की घड़ी आने पर टिक नहीं पाते हैं जाडियों में गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं जो वचन सुनते हैं, परंतु जीवन की चिंताओं, धन, मोह वा भोग विलास में फसने से, उनके फल कभी नहीं पकते हैं। वे बीज जो अच्छी भूमी पर गिरें, उन लोगों के प्रतीक हैं, जो वचन सुनकर उसे भले और आज्याकारी मन से ग्रहन करते हैं, और फल्वन्त होने तक उन्हें समाले रखते हैं। दिया जला कर कोई बरतन से नहीं ढहकता, और नहीं खाट के नीचे रखता है, बलके उसे दीवार पर रखता है, ताके भीतर आने वालों को उससे प्रकाश मिले। जो कुछ छिपा है वो बाहर लाया जाएगा, और जो ढखका है उसे ढूंड कर प्रकाश मिलाया जाएगा। इसलिए सचेत रहो कि तुम कैसे सुनते हो, क्योंकि जिसके पास है उसे और दिया जाएगा। और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है गुरुजी आपकी माता और भाई वहाँ बाहर खड़े हैं आपसे मिलना चाहते हैं मेरी माँ और मेरे भाई वे हैं जो परमेश्वर का बचन सुनते और मानते हैं एक दिन प्रभु येशु अपने शिश्यों के साथ एक नाव पर बैठे और उनसे कहा आओ हम जील के पार चलें नाव चल रही थी और येशु सो गए कि जील के झाले चाहते हैं स्वाबे, स्वाबे, प्रभु येशु, हम नाशुए जाते हैं, हमें नहरे घेर रही है, हम टूप जाएगे, हमें बचाएए कहां गया तुम्हरा विश्वास और वे करासिन्यों के देश पहुँचे, जो जील के पार गलील के सामने था येशु, परमपरधान परमिश्वर के पुत्र, आप मुझसे क्या चाहते हैं, मैं आपसे विंति करता हूँ, मुझे दंड ना दे क्या नाम है तुम्हारा सेना, प्रभू विंति करते हैं, हमें नरक कुंड में ना भेजे, पर सुवरों के उस जुंड में भेज दे और दुष्टा आत्माएं उसमें से निकल कर, सुरों ने समा देना यहां से चला जा, है जादुगर, हमें छोड़ दे, यहां से दूर चला जा, हमें छोड़ दे, यहां से चला जा आप जहां जाएंगे मैं भी साथ चलूगा, मुझे अपने साथ आने दे, घर लोट जाओ, परमेश्वर ने जो किया है वो बताओ प्रभु येशु वो उनके शिश्य भीर से अलग होने के लिए बैच सिता पहुचे पर भीड को इसका पता चल गया, तो वो प्रभु के पीछे हो ली शाम को पत्रस ने कहा स्वामी, इन लोगों को भेज दे, कि वे आसपास के गावों और बस्तियों में जा कर अपने लिए भोजन और रहने की जगे ढूंड सके ये एक सुनसान जगे है तुम स्वायम इनके भोजन का प्रबंध करो लेकिन हमारे पास केवल पाँच रोटियां और दो मच्छिया ही है धन्य है आप प्रभु परमेश्वर त्रिष्टी के मालिक जो धर्ती पर अन्य उप जाते हैं ये तो चमरकार है विश्वाशन नहीं नहीं विश्वाशन नहीं प्रण altri तो मैंन नहीं से हैं ये तो मैंने ये का विए ऊज़त करें ये तो मैंने ये विए तो चांशन G ये विए ये जे जड़ प्रण वर्णन G विए आफिर में विए जिए ये विए लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं कई आपको योहन्ना बब्तिस्मा देने वाला कहते हैं तो कोई आपको एलिया भी कहते हैं और कितनों का तो ये कहना है कि कोई प्राचीन भविश्य वक्ता फिर जी उठे हैं तुम क्या कहते हो तुम बताओ काउन हूं मैं आप परमेश्वर के मसी हैं तुम ये बात किसी से न कहना मेरे लिए आवश्य है कि मैं दुख उठाओं तिरे स्कृत किया जाओं और जान से मार डाला जाओं पर अंतु तीसरे दिन म्रित को में से जी उठाओं टाओं आप बताओं आप लिए लेवी तुम ये जूड़ी क्या तुम में से कोई मेर साथ आएगा मैं आपके पीछे चलोंगा गुरुजी पर पहले जाएगा जाके अपने घरवालों से विदा ले लूँ जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता वो परमेश्वर के राजी की योग यह नहीं यदि कोई मेरे साथ चलना चाहता है तो वो स्वयम से इंकार करें और प्रती दिन अपना कुरूस उठाकर मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अपने प्राण बचाना चाहेगा वो उसे खोएगा और जो कोई मेरे लिए अपने प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त कर अपने प्राण खोदे तो क्या लाब जो कोई मुझते और मेरी शक्षाओं से लजाता है तो मैं भी अपनी और पिता की वस्वर्ग दूतों की महिमा सहिर जब आऊंगा तो उस मनुष्य से लजाऊंगा सच कहता हूँ तब प्रभु यशु यहुन्या, याकूब और पत्रस के साथ पहाल पर प्रार्थना के लिए गये प्रार्थना के दौरान उनके चहरे का स्वरूब बदल गया और वस्त्र सफेद होकर जगमगाने लगे अच्छानक स्वर्गिय महमा से परिपूर्ण भविश्य वक्ता मूसा और एलिया प्रभु यशु से बातें करने लगे आप परमेश्वर का उद्देश्य पूरा करेंगी आपके मृत्यों यरुशलम में होगी जाते समय पत्रस ने प्रवु यशु से कहा पत्रस ये कही रहा था के एक बादल ने उने घेर लिया और शिश डर गए और बादलों से आवाज आई ये मेरा पत्र है जिसे मैंने चुना है इसकी सुनू गुरू जी गुरू जी कृपा करके मेरे बेटे को देखिए दया करके उसकी सहायता कीजिए ये मेरी अकेली संतान है मैंने आपके चेलों से दुश्टात्मा निकालने की विंति की पर तुवे से न निकाल पाए कि अविश्वासी और हठीले लोगों मैं तुम्हारे साथ कब तक रहूं और तुम्हें सहता रहूं अपने पुत्र को यहां लाओ कि अविए अरि इसका चहरा भी ठीक हो गया, विश्वास नहीं होता हमें प्रार्थना करना सिखाएं, जैसे यहुना ने अपने शिश्यों को सिखाया तुम इस तरह प्रार्थना करो, हे हमारे पिता आप जो स्वर्ग में है, आपका नाम पवित्र माना जाएं आपका राज्या है, आपकी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे ही प्रित्वी पर भी पूरी हो, हमारी प्रति दिन की रोटी आज हमें दें हमारे अपराधों को क्षमा करें जैसे हमने अपराधियों को क्षमा किया है और हमें परिक्षा में न पढ़ने दें परंतु बुराई से बचाएं मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा धूंडो तो तुम पाओगे खट-खटा हो तो तुम्हारे लिए द्वार खोला जाएगा क्योंकि जो मांगता है उसे दिया जाता है और जो ढूंगता है वो पाता है और जो खट-खटाता है उसके लिए द्वार खोला जाता है तुम में से ऐसा कौन पिता होगा जो अपने पुत्र को रोटी मांगने पर पत्थर देगा या पानी मांगने पर उसे जहर देगा जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा परमपिता परमेश्वर अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यूं न देगा? मैं कहता हूँ, अपने प्राणों की चिंता न करो कि हम क्या खाएंगे और नाही अपने शरीर की की क्या पहनेंगे क्योंकि प्राण भोजन से बढ़ कर है और शरीर वस्तर से बढ़ कर पक्षियों पर द्यान दो, वे न बोते हैं, न काटते हैं, और नहीं उनके कोई भंडार हैं, फिर भी परमेश्वर उन्हें खिलाता है, और तुम तो पक्षियों की तुल्ला में कहीं बढ़कर हो, तुम मेंसे कौन चिन्ता करके अपनी आयू बढ़ा सकता है, जब तुम ये छोटा सा काम नहीं कर सकते, तो बागी चिन्ता क्यों करते हो, इन फूलों को देखो, ये कैसे बढ़ते हैं, वे किसी तरह का परिश्रम नहीं करते हैं, राजा सुलेमान इन में से एक के समान भी सुन्दर वस्त्र न पहन सका, यदि परमेश्वर मैदान की घास को सजाते जो आज है और कल आग में छोंकी जाएगी, तो निश्चय वे तुम्हें भी वस्त्र पहनाएंगे, हे अल्प विश्वासियों, हमारे विश्वास को बढ़ाएं, यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी होत कि जड़ से उखड़ कर समंदर में जा लग तो ये तुम्हारी बार मान लेता पाप में पढ़ने की परिक्षाएं अवश्य आती हैं, परंतु अफसोस जिसके द्वारवे आती हैं, जो किसी के लिए पाप का कारण बनता है, उसके लिए यही ठीक है कि उसके गले में भारी पत्थर लटका कर समुद्र में डाल दिया जाए परमेश्वर का राजी किसके समान है, वो ऐसा है, एक मनुष्य राई का दाना लेकर अपने खेत में बोता है, और वो पौधा बढ़कर पेड़ बन जाता है, और पक्षी उसकी डालियों पर घुसला बनाते है मुझे नहीं पता यह क्या कह रहा है तुम चुंगी लेने वालों और अन्ने पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो? स्वस्त लोगों को बैद्दी के आवशकता नहीं होती, परंतुरोगियों को है जो बहिश्क्रित हैं मैं उनको पश्चाताप का संदेश देने आया हूँ, सम्मानितों को नहीं हमें स्वर्ग के राज्जे के बारे में बताएं, क्या और भी कुछ है? ऐ मेरे लोगों बहभीत नहों, परंपिता की ये इच्छा है के तुम्हें राज्जे दे, अपना सब कुछ बेच कर पैसा गरीबूं को दान कर दो और ऐसे बटुए बनाओ जो फटते नहीं, स्वर्ग में धनी कठा करो, जहां वो घटता नहीं, क्योंकि कोई चोर वहां नहीं पहुंच सकता, नहीं कीड़ा उसे नश्ट कर सकता है, जहां तुम्हारा धन होगा, वहीं तुम्हारा मन भी लगेगा. हे नारी, तुम अपनी बीमारी से मुक्त हुई, देखो, देखो, यह चल्दी हो गई, यह तच्छमतकार है, देखो, यह चल्दी हो गई, आओ, देखो, परमेश्वर्दी, महिमा हो, हफ़ते में छे दिनों तक हम काम कर सकते हैं, तो चंगाई के लिए हम इन में से किसी भी दिन आ सकते हैं, मगर विश्राम के दिन नहीं. अरे कप्तियों, क्या विश्राम के दिन तुम में से हर कोई अपने गधे या बैल को खोल कर उन्हें पानी पिलाने नहीं ले जाता? और यहां पर यह स्त्री जो अब्राहम के बंचते हैं, जो 18 वर्ष तक शैतान के बंधन में थी, क्या विश्राम के दिन उसे मुक्त करना उचित न था? है उत्तम गुरुजी, अनन्त जीवन पाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? तुम मुझे उत्तम क्यों कहते हो? कोई भी उत्तम नहीं परमेश्वर के सिवा, तुम आज्याएं तो जानते हो, यह भिचार न करना, हत्या न करना, किसी पर जूटे आरोप न लगाना, अपने माता-पिता का आदर करना, परंतु यह सभी आज्याएं तुम्हें बच्पन भारी हैं, बहुत धन्वान, धन्वान का परमेश्वर के राज में प्रविश कितना कठे है, धन्वान के लिए परमेश्वर के राज में प्रविश मुश्किल है जबकि उट का सूई के नाके से निकलना सहज है, तो फिर कौन मुक्ती पा सकता है? जो मनुष्य के लिए वास्ता में कहां होगा ये परमेश्वर का राजी प्रकट रूप से नहीं आता कोई ये नहीं कह सकता कि देखो यह यहां है यह वहां है क्योंकि परमेश्वर का राजी तुम में है वह समय आएगा जब तुम परमेश्वर के पुत्र के आगमन का दिन देखना चाहोगे पर देखना पाओगे जैसे बिजली आकाश के एक और से दूसरी और तक प्रज्वलित होती है वैसे ही परमेश्वर का पुत्र भी प्रकट होगा परन्तु पहले उसे बहुत दुख उठ जाना होगा और इस युक के लोग उसका तिरस्कार करेंगे आकाश और प्रित्वी का टल जाना सहजे परन्तु परमेश्वर के वचन का एक शब्द निश्फलना होगा मैं कहता हूँ जो तुम देखते और सुनते हो बहुत से भविश्वक्ताओं और राजाओं ने देखना और सुनना चाहा परन्तु ऐसा न कर सके हम क्या करें धर्म शास्त्र क्या कहता है इसका क्या अर्थ है तुम अपने प्रभू परमेश्वर को संपूर्ण रधय संपू पढ़ोसी को अपने समान प्रेम करो। तुमने ठीक का, यही करो तो जीवित रहोगे। मेरा पढ़ोसी कौन है। वे सैनिक तो नहीं। क्या राजा होगा। एक बार एक मनुष्य यरूशलम से यरी हो जा रहा था। तब डाको ने हमला किया। और लूटकर उसे अधमरा छोड़कर चले गए। तब एक धर्मगुरू वहां से गुजरा और उसे देखकर वहां से कत्रा कर चला गया। इसी प्रकार एक पुरोहिद भी वहां से निकला। पास आया। उस व्यक्ति को देखा और मूँ पहेर कर चला गया। परंतो एक दलित ने मार्ग से गुजरते समय उस घायल मनुश को देखा और उसका हिर्दय दया से बर गया। उसने घायल के पास जाकर घावों को साफ किया। फिर उसे अपनी सवारी पर बैठा कर वो एक सराय में ले गया जहां उसकी सेवा टहल की। दूसरी दिन मालिक को कुछ रुपए देकर उसकी देखभाल करने को कहा। और कहा जो कुछ खर्च आएगा मैं लोटने पर तुम्हें दे दूँगा। इन तीनों में से किसने डाकूँ द्वारा लुटे व्यक्ति से अच्छे पडोसी का फर्ज निभाया। जिसने उस पर दया की। फिर तुम भी यही करो। बच्चों को मेरे पास आने दौरोंने मना मत करो। क्योंकि परमेश्वर का राज्य ऐसूं का ही है। मैं तुमसे सच कहता हूँ। जो कोई परमेश्वर के राज्य को इत बालक की तरह ग्रह नहीं करता, वो उसमें कभी प्रवेश्णा करेगा। जो कोई मेरे नाम से इस बालक का स्वागत करता है, मेरा करता है। जो मुझे स्वीकार करता है, मेरे भेजने वाले को करता है। तुम में सबसे छोटा ही सबसे महान है। यहां क्या हो रहा है, कौन जा रहा है। नासरत के येशो यहां से जा रहे है। येशो, प्रभू येशो, ए दाउद की संतान मुझ परत दया करे। मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ। मैं फिर से देखना चाहता हूँ। तो देखो, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें चंगा किया। मैं देख सकता हूँ। मुझे दिखाई पड़ रहा है। मैं देख रहा हूँ। यरुशलन जाते समय, हर जगे प्रभु यशु को भारी भीड मिली। लोग उनसे उद्धार का मार्ग और परमिश्वर के राजी के बारे में और जानना चाहते थे। लोगों ने प्रभु यशु को अपने प्रभु और स्वामी के रूप में स्वीकार करना प्रारम कर दिया। दर्शन को उत्सुक यरी हो नगर में जकई नाम का चुंगी लेने वाला यशु को देखने के उत्सुकता में पेड पर चाल गया। जकई जल्दी नीचे उत्रो, क्योंकि आज मुझे तुमारे घर ठेरना है। मेरे घर? उसके घर का ठेरेगा। जकई ये शुको कैसे जाते है। सुनो, मैं अपनी संपत्री का आधा भाग गरीबों को दे दूगा। अगर मैंने किसी को ठगा है, तो मैं उसे चार गुना लोटा दूगा। मैं नहीं मान सकता कि एक चुंगी लेने वाला पैसा वापस करे। असंभव। आज इस घर में मुक्ति आई है। ये मनुष्य भी इब्राहिम के वंचते ही है। मैं खोए हुएं को ढूंडने और उनका उद्धार करने आया हूँ। सुनो, हम येरुशलम जा रहे हैं। जहां मेरे विश्य में की गई भविश्वक्ताओं के हर भविश्वारी पूरी होगी। मुझे अन्य जातियों के हाथ सौपा जाएगा। वे मेरा उभास करेंगे। मुझे अपमानित कर मुझ पर थूकेंगे। कोड़े लगाएंगे और मार डालेंगे। परंतु तीसरे दिन मैं जी उठूँगा। और प्रभु येशु द्रणनिश्चय के साथ यरुशलम की ओर चल दिये। हालांकि वे जानती थे कि उन्हें मानव जाति के पापों के लिए अपने प्रान देने होंगे। फिर भी वे यरुशलम की ओर बढ़ते गए। बहुत से लोग उनके आगमन पर आनंदित हुए और उन्हें अपना राजा मान दिया। गुरू, अपने शिश्यों को आज्या दे कि वे शांत रहें। मैं कहता हूँ यदि ये चुप रहे तो स्वयम ये पथर चिल्ला उठेंगे। सब को आशीश मिले। प्रभु येशु येरुशलम के निकट पहुँचे। उन्होंने उसे देखा और रो पड़े। भला होता। यदि तु आज अपनी शांती का मारक जान लेता परंतो तु इसमें असा फ़ल रहा। वे दिन आएंगे जब तेरे शत्रों मोर्चा बांद कर तुझे घेर लेंगे और चारों और से तुझ पर प्रहार करेंगे। इन ही दिवारों के बीच तुझे तबाह कर देंगे। तुझे और तेरे लोगों को। और वो पूरी तरह तेरा सर्वनाश करके रहेंगे क्योंकि तुने अपने अनुग्रह के समय को नहीं पहचाना। येरुशलम का पवित्र मंदिर आराधना का स्थान होने के बजाए व्यापार का केंद्र बन चुका था। का थो तो बन चुका था। हम पक्रव को पाच्चह साथ आजनों हो तरस ग्याव पाच्चह रोड़क्टेश्ड चोल्पना शुग्द्रू शुग्रष पाच्छ। यह लिखा है मेरा घर प्रार्तना का घर होगा परंतु तुम ने उसे डाक्मों की खो बना दिया यह मेरे चानवरों को भगा रहा है रोकों से, रोकों से जल्दे बुलाँ कुछ राजनीतिग्यों और धर्म गुरूं में प्रभु येशु के प्रति विरोधु करने लगा क्योंकि लोग उन्हें राजा मानने लगे मैंने तो सुना है कि बहुत सो लोगों ने उसे अपना राजा मान लिया है राजा? बिकारियों, विश्यां और चोरों का उसके समान हमने बहुत देखे वे आके अपने दावी करके चले जाते हैं लोग भूल जाते हैं अनजान मत बनो उसके अनुयाई प्रते दिन बढ़ रहे हैं उसकी सराहना करते हैं लोग और सोचते हैं कि वो राजा है मैं आपको चेतावनी देता हूँ कि अगर इस आदमी ने और शांती भंकी तो आप ही जिम्यदार होंगे शायदे सही कहते हैं और जैसे जैसे धर्म गुरूओं शास्त्रियों के पाखंडी वर्ग के प्रती येशु का तिरसकार बढ़ने लगा यहूदियों में उनके अनुयाई भी बढ़ने लगे दूसरी तरफ उन लोगों का भी विरोध बढ़ा जिनकी उन्होंने आलोचना की थी प्रभू येशु ने मंदिर में एक निर्धन विद्वा को दो तांबे के सिक्के डालते देखा ज्यादा नहीं दे सकती मैं कहता हूँ इस निर्धन विद्वा ने सबसे ज्यादा दान दिया है क्योंकि दूसरों ने अपने बहुत से धन में से थोड़ा सा दिया है परंतो इसने गरीब होते हुए भी अपनी सारी जीविका और पूंजी दे दी हमें बताईए आपको ऐसा कहने का क्या अधिकार है किसने दी आपको ये अधिकार अब मैं तुमसे एक प्रशन पूछता यहुन्ना को बबतिस्मा देने का अधिकार परमेश्वर से मिला था या मनुष्य से हम क्या उतर दें यदि परमेश्वर की ओर से कहेंगे तो वो कहेगा तुमने यह अन्ना का विश्वास क्यों नहीं किया और यदि मनुष्य की ओर से कहें तो यह भील हमें पथरवा करेगी क्योंको यह सब यहुन्ना को भविश्वक्ता मानते हैं हमें नहीं मालूम यह अधिकार कहां से मिला तो मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि मैं यह सब कुछ किस अधिकार से करता हूं एक बार एक मनुष्य ने अंगूर की बारी लगाई उसे ठेके पे देकर लंबे समय के लिए कहीं चला गया जब अंगूरों को एकठा करने का समय आया तो उसने अपने एक दास को भेजा कि फसल में उसका हिस्सा उसे मिल सके परंतु ठेके दारों ने उसे पीट कर खाली हाथ भगा दिया तब उसने दूसरे दास को भेजा पर ठेकेदारों ने उसे भी पीटा और अपमानित करके उसे भी खाली हाथ लोटा दिया तब उसने तीसरे दास को भेजा किंतु ठेकेदारों ने उसे मार पीट के बाग के बाहर धकेल दिया तब अंगूर बारी के मालिक ने अपने मन में सोचा अब मैं क्या करूँ, अब मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूँगा, अवश्य ही वे उसका आदर करेंगे, परन्तु ठीकेदारों ने उसे आते देखकर आपस में कहा, ये तो मालिक का पुत्र है, उसे मार डालें तो ये जायदात हमारी हो जाएगी, हमें और बताएं, उन्होंने उसे बारी के बाहर निकाला, और मार डाला, अब देखो मालिक उन ठेकेदारों के साथ क्या करेगा, वो आकर उनको मारेगा और अंगूर की बारी दूसरे को दे देगा, तो इस वचन का क्या अभी प्राय है, जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा जान नकार दिया, वही पत्थर सबसे श्रेश्च सिद्ध हुआ, जो कोई इस पत्थर पर गिरेगा, वो चक्राचूर हो जाएगा, और यदि ये पत्थर किसी पर भी गिरेगा, तो उ देते, मगर मनुष्य के लिए परमेश्वर की मर्जी का सत्य सिखाते हैं, बताएं, रोमी समराट को कर देना हमारे लिए क्या नियम के अनुसार है या नहीं है, प्रभू साफधान वो आपको फसाना चाहते हैं, मुझे एक चांदी का सिख्का दो, इस पर किसका चित्रो नाम अंकित है? राजा का! तब जो राजा का है, वो सब राजा को दो, जो परमेश्वर का, वो परमेश्वर को दो, तुम्हारा इस विशे में क्या उत्तर है? तब अख्मीरी रोटी का पर्वन ने कटाया, जिसे फसाह का पर्वत कहते हैं, और प्रभु येश्व ने शिमौन पत्रस और यहुन्ना को फसाह का भोजन तयार करने पहले ही भेज दिया, मेरी बड़ी इच्छा थी कि दुख भोगने से पहले ये फसाह का भोज तुम्हारे साथ खाऊ, मैं तुमसे कहता हूँ, परमेश्वर के राज में इसका ओदेश पूरा ना होने तक मैं इसे नहीं खाऊँगा, धन्य है आप प्रभु परमेश्वर, स्रिष्ठी के मालिक, जो अंगूर की बेल पर फल लाते हैं, इसे लो और आपस में बाट लो, मैं तुमसे कहता हूँ कि जब तक परमेश्वर का राज जिन आ जाए मैं अंगूर का रस नहीं पियूँगा, धन्य है आप प्रभु परमेश्वर, स्रिष्ठी के मालिक, जो धर्थी पर अंगूप जाते हैं, यह मेरी दे है जो तुम्हारे लिए दी जाती है, मेरी याद में ऐसा ही किया करो, यह प्याला मेरे लगु में नई वाचा है, जो तुम्हारे लिए बाहय जाता है, पर देखो, मुझे पकड़वाने वाला मेरे साथ इसी मेज पर है, मेरी मृत्य तो निश्चित है जैसा कि परनिश्वर ने ठैराया है, पर अफसोस उस पर जो मुझे पकड़वाएगा, यह नहीं हो सकता, यह कोई नहीं हो सकता, असंभव, कौन है वो तो के बास प्रभू, यह असंभव है, तुम में सबसे बड़ा सबसे छोटे की तरह बने, और अगुआ सेवक के समान, बड़ा कौन है, वो जो भोजन पर बैठा है, यह वो जो सेवा करता है, हाँ वहीं जो मेस पर बैठा है, परन्तु मैं तुम्हारे बीच सेवक की तरह हूँ, मेरी सभी परिक्षाओं में तुम मेरे साथ रहे, और जैसा मेरे पिता ने मुझे राज्जी करने का अधिकार दिया, यह अधिकार में तुम्हें देता हूँ, तुम मेरे राज्जी में मेरी मेज पर भोजन करोगे, और तुम सिंगासनों पर बैठ कर इसराइल के बारह बोत्रों पर राज्जी करोगे, तब तो कोई धोके बास नहीं शिमान, शिमान, सुनो शैतान तुम सब की परिक्षा लेना चाहता है कि अच्छे को बुरे से अलग करें जैसे किसान गेहूं को भूसी से अलग करता है परंतु मैंने प्रार्थना किये कि तुमारा विश्वास न डगमगाए और जब तुम मेरी और लोटो तो अपने भाईयों को डारस बंदाना प्रभू, मैं आपके साथ पंतिगरह जाने के लिए और मरने को भी तैयार हूँ मैं कहता हूँ पत्रस, कि आज मुर्गे के बांग देने से पहले तुम तीम बार इंकार करोगे कि मुझे नहीं जानते मैंने तुम्हें बिना बटूए जोली और जूते के भीजा तो कोई कमी हुई नहीं, कोई कमी नहीं अब जिसके पास बटूआ या जोला हो वो उससे ले ले और जिसके पास तलवार ना हो वो अपने कपड़े बेच कर खरीद ले मैं कहता हूँ, धर्म शास्त्र में लिखा है वो अपरादियों में गिना जाएगा और मेरे विशे में लिखा सब पूरा हो रहा है देखे, यहाँ दो तलवार है प्रभू बहुत है और प्रभू येशु से छुटकारा पाने के लिए धर्म गुरूओं की एक सभा हुई तब शैतान यहुदा इस क्रियोती में समा गया जो बारा शिश्यों में से एक था उसने धर्मिक गुरूओं के साथ मिलकर प्रभू येशु को पकड़वाने का शड्यंत्र रचा प्रभू येशु प्रार्थना करने यरुशलेम से जैतून के पाहड़ पर गए प्रार्थना करो ताके तुम परीक्षा में न पढ़ो यहुदा इस क्रियोती ने केवल तीस चांदी के सिक्कों के लिए प्रभू येशु से विश्वास गहत किया प्रभू येशु जानते थे के मानव जाती के पापों के लिए उनके प्राण देने की घड़िया पहुची है और वे प्रार्थना करने लगे हे प्यता अगर आप जाहें तो ये प्याला मेरे पास से अटालें तो भी मेरी नहीं आपके इच्छा पूरी हो और प्रभू येशु को सामर्थ देने के लिए एक स्वर्ग दूद प्रकट हुआ और उनका पसीना लहु की बड़ी-बड़ी बूंदें बन कर भूमी पर गिर रहा था और रहा थाई और णिस अरना प्रुम्म और प्रुम्म और रहा हुआ तुम क्यूं सो रहे हो उठो और प्रार्थना करो कि तुम परीक्षा में न पड़ो कि यहूदा क्या तुम चुम बन लेकर मुझे पकड़वा रहे हो प्रभू क्या इसे दल्वार से मारते है जाओ इसे पकड़ा बस बहुत होगे जमतकार मुझे डाकू समझकर तुम तलवारें और लाठियां लेकर आयो मैं मंदिर में हर दिन तुमारे साथ था तब तुमने मुझे नहीं पकड़ा यह तुम्हारे सक्रिय होने की घड़ी है जबके अंदकार का समराज्य है बखकर जोईसे बखकर जोईसे बखकर जोईसे इस पे निग्रानी रखो तब सिपाही उन्हें पकड़कर आंगर में लाए और यहूदियों का राजा कहकर उनका ठटा कहने लगे अरे राजा के कपड़े तो देखो पता अब क्या होने वाला है क्या तू हमें बचाएगा महाराज क्या तू बचाएगा यह मनुश्य वे येश्यू के साथ था बेहन मैं तो उसे जानता थक नहीं मैंने दोनों को साथ देखा है हम तो तेरे नाकर है बड़े बंते थे अब कैसा लगता है तू भी तो उनमें से एक है वो बै नहीं इसमें कोई शक नहीं कि ये मनुश्य येश्यू के साथ था क्योंकि ये भी कलील से ही है अरे होगा पता नहीं तुम किसके बारे में बात कर रहे हो प्रभू येश्यू ने मुड़कर सीधे पत्रस को देखा तब पत्रस को येश्यू की वो बात याद आई कि आज मुरगे की बांग देने से पहले तुम तीन बार मेरा इंकार करोगे प्रभू जी हम विंति करते हैं कि आप अपनी महानता के अनुसार हम पर तया करें प्रभू जब हमारे पूर्वजों ने आपका मेरोद किया तब आप उनसे क्रोधे थे फिर भी उनका नाश नहीं किया परन्तु ख्रभा किया अपने अपने प्रेम वाचा तथा विश्वास योगता के कारण उन्हें उन्हें शबा कर दिया है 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 बोल तुझे किस ने मारा भविश्यवानी कर अब तुझे कौन मारेगा बस करो यह सब बंद करो इसे सभा के सामने ले आओ चल प्रभू येशु से पूछताज के लिए धर्म गुरुओं ने एक सभा बुलाई हमें बता क्या तू ही मसी है यदि मैं बताऊंगा तो तुम विश्वास न करोगे यदि मैं तुम से प्रशन पूछू तब तुम उत्तर न दे सकोगे लेकिन अब से मैं निश्चे ही सर्वशक्तिमान परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठूंगा तो क्या तू परमेश्वर पुत्र है हाँ मैं हूँ हमने खुद अपने कानों से सुना कि इसने क्या कहा हम इसे पिला तुसके पास ले जाएंगे हाँ हाँ इसे ले चलो आसे ले लेकिन लेवे लेशने इसे लेगी ओरहने लेगा चलो और वे प्रभू येशु को क्रूर रोमी शासक बिलातुस के पास ले गए जो हजारों को क्रूस पर चढ़ाने के लिए जिम्मेदार था इतनी सुवा सुवा तुम लोग मुझसे क्या चाहते हो हमने इसे लोगों को पहकाते हुए पकड़ा है इसने मंदिर के बाजार में खलबली मचा दी इसकी सजा क्या होगी इसे दंड दो मैं इस मनुश में दंड देने योगी कोई अपराद नहीं पाता हमने इसे दोशी पाया रोमी समराड को कर देने को मना करता है मसी होने का दावा करता है और राजा भी राजा? क्या आप यहुदियों के राजा हैं? तुमने खुद कहा इसने ये सब गलील में आरम किया था अब यहां भी आ पहुंचा है गलील में? क्या यह मनुष्य गलीली है? ऐसा है तो इसे राजा हेरोदेश को सौप देना चाहिए वो अभी भी यरुशिलेम में ही है ना? इसे बहा ले जाओ तो अपने विशा में क्या कहते हो तुम? वे कौन है जिने तुम अपना शिश्य कहते हो? मैंने बहुतों से सुना है कि तुम आश्यारे कर्म भी करते हो फिर मेरे लिए भी कुछ करो महराज ये सबी लोगों को बहका रहा है और अपने आपको राजा कहता है ये मनुश्य राजा? महराज इसे खुद पीटो ले जाए इसे बिला दूसके पास ये उसी के परांद का है आपको बस्पश्या कि अपको बस्टाख अवाज्या कि मैं कुछ इसे राजाफ लुटो और इसे राजाए पास अबाल इसे बाजाब भी लुटो अपको ये जाए बाल आपको प्रॉटो इस व्यक्ति ने मृत्यूद अंड की योगियों कोई अपराद नहीं किया तो मैं इसे कोड़े लगवा कर छोड़े देता हूं इस त्युहार के समय हमारे लिए आप एक आदमी को छोड़ने का अधिकार रखते हैं हमारे लिए छोड़ते हैं बरब्बा और इस मनुश्य को तंब हां हमें बरब्बा चाहिए इसे क्रूसपुमचर हम पर चाहूँ कि यहारा प्हुब्ख तिमिर शटे से जोंगर 근데 बने कि अ momencie अपूरी है कि अजय कि अजय है है को इसे उठाओ वो जोर जोर से चिला रहे थे कि येशु को कुरूस पर चढ़ाया जाए तो पिलातुस ने येशु को मित्युदन्द दिया बदले में हत्या और दंगे के लिए बंदी बरब्बा को रिहा कर दिया गया और पूस पर चढ़ाने के लिए येशु को उनके हवाले कर दिया वापन जाओ, उससे दूर रहो, पीछे हटो, दूर रहो उससे दूर रहो पीछे रहो, पीछे रहो पीछे, हट जाओ, रास्ता खाली करो हटचा दूर पीछे, हटचा दूर फिए आसने में आज़ा वेचा उट आँ उटजा दूर क्या नाम है तुमारा? हजूर मुझे शमान को रहनी कहते है इदार आओ तो रसिया काटो दोस उसे उठाओ आगे चलो पीछे हटो छोड़ो उसे चलो आगे बढ़ते रहो आगे बढ़ते रहो अटो पीछे अटो अटो पीछे हम आपके लिए रोते हैं प्रभु जी इसे पीजिए प्रभु जी पी लेजिए प्रभु जी एरोश्लम के इस्त्रियू मेरे लिए नहीं अपने और अपने बच्चों के लिए रो जब ये लोग मेरे साथ ऐसा व्यवार कर रहे हैं तो तुम्हारे साथ क्या कुछ ना होगा परमेश्वर आपकी सहायत करें हम आप के लिए प्राफ्थरम करेंगे प्रमी थेरा सब्सक्राएं जन्दी कंद औरो ची टुरा है कंद दी ı डावं कंद दॉर्ट है कंद दो क्दोर झाल कंद साथ और आपने दोटे वोगोगा चाह वोगोगा रार कि मैं दो ओर दोगा। आपले काम कर्देर वोग आपले कर दो आपले को बंबंद़ आपले काम आपम आपले काम आपले काम बचाओ तो कुचागार तो कुचागार असरी लेगार यह पतायने ख्यमा कर यह नहीं जानते की क्या करते हैं इसने औरों को बचाए अब अपने को बचाए कि यादि तू मसी है तो अपने आपको बचा हां कुरूस पर से उचरा हमारे सामने भी एक आचरे कर्म करें और येशु को क्रूस पर दो चोरों के बीच लटकाया गया इस प्रकार परमेश्वर के भविश वक्ताओं द्वारा सैक्रों वर्ष पूर्व की गई भविश वानी पूरी हुई ये कपड़ा किसी मामली आदमी का नहीं मैं बताता हूं इसका क्या करें चलो पर्चिया डालें अच्छे वाल के देखते हैं अब तुझे मिल गया अब तू इसका क्या करेगा उनके सिर के ऊपर एक तख्ती लटकाई गई जिस पर लिखा था ये यहूदियों का राजा है यदि तू यहूदियों का राजा है तो बचा ले अपने आपको अबच मैंस सिर बडिख का बहुदियों का राजा प्ट्झेश मैंस सिर्ग वर्या अपको यह.. थूदिय Cornel — हाई राज बारेस्ट था बारेस्ट क्यों तू तो मसी है ना फिर हमें और अपने आपको बचा ले क्या तुम परमेश्वर से नहीं ड़ते उनको वही सजा मिल रही है जो हमें मिली पर इनका तु कोई अपराद नहीं है मुझे याद रखना येशु जी जब आप अपने राज्य में आएंगे मैं विशन देता हूं के तुम आजी स्वर्ग में हो गई मेरे साथ दो पहर हो जुकी थी और तीन घंटे तक सारे देश में अंधकार छाया रहा पर नहीं आपने रहा प्राद अपने रहा हूं पर प्रेंगल ये इता है और मंदिर का पर्दा उपर से लेकर नीचे तक खट गया है पिता आपके हाथों में मैं अपनी आत्मा सौपता हूँ सैनिकों के सूबेदार ने ये देखकर परमेश्वर की बढ़ाई करते हुए कहा परमेश्वर की महिमा हो निश्चय ही ये एक धर्मी मनुष्य थे धर्मिक सभा के एक नेक सतस्य अर्मत्या के यूसुफ ने जो इस कारे से सहमत नहीं था जाकर पिलातुस्य अनुमतिली के प्रभु येश्व की लोथ को विश्च्राम के दिन से पहले ही कबर में रखा जा सके अनुमतिली की लोथ को विश्चय ही यूसुफ उनुमतिली को विश्चय ही उाकर पिलातुस्य थामतिली के भलास्त। शमा कीजिए हम प्रभु की लोत के पीछे पीछे आ रहे थे आप सब ही आ सकते हैं मगर चले विश्राम दिन शुरू होने वाला है प्रभु की आ रहे आप सकते हैं रविवार की सुबह दड़के ही स्त्रियां सुगंधित वस्तुएं तयार करके गबर पर आई उन्होंने गबर से पत्थर को लुड़का हुआ पाया और जब वे अंदर गई तो प्रभु येशु की लोद वह नहीं थी तुम जिवित को मरे हों में क्यों ढूंदती हो वे यहां नहीं है पर जी उठे हैं तुम्हें याद है कि गलील में उन्होंने क्या कहा था वे पापियों क्या हाथ पकड़वाए जाएंगे खुरूस पच रहाए जाएंगे और तीसरे दिन जी उठेंगे सुनो कबर का पथर लुड़का हुआ था हम अंदर गए पर हमारे प्रभु का शव वहां नहीं है क्या प्रभु का शव नहीं है और दो मनुश्य हमें दिखे स्वर्प दूद चमकते सूर्य समान और हमसे यह कहा तुम जीविक को मृतकों में क्यों ढूंगती हो यह सच है विश्वास कीजिए विश्वास कीजिए विश्वास कीजिए हमने उनको देखा आप भी जाकर देखें कप्र खाली है प्रभु वहां नहीं है वट्रेस अब मर विश्वास कीजिए! प्रभु यशु दो शिश्यों पर प्रकट हुए और वे उत्साह भरे अपने साथियों के पास गए प्रभु सच में जी उठे है वे पत्रस को दिखाई दिये हम जिब रास्ते में थे उन्हें नहीं पैचान सके पर रोटी तोड़ने पर ही हम ने उन्हें पैचाना इम्माउस में वे वहां कैसे पहुच गए तुम्हें शान्ती मिले तुम क्यों इतनी चिंतित हो तुम्हारे मन में शंका क्यों उठ रही है देखो मेरे हाथ और मेरे पाउं और जान लो कि यह मैं ही हूँ मुझे चुओ तो पहचान लोगे क्योंकि आत्मा के हड़ी और मास नहीं होता जैसा मुझ में देखते हूँ मैं यही बाते तो करता था जब तुम्हारे साथ था के मेरे विश्य में मूसा की व्यवस्था भविश्वक्ता के लेखों और भजन संहिता में लिखा सब पूरा होना था यही तो लिखा है के मसीह को दुख उठाना और तीसरे दिन मृतकों में से जी उठना है उनके नाम से पश्चाताप और पापक्षमा का संदेश येरुशलम से लेकर सारे संसार में प्रचारित किया जाएगा तुम इन सब बातों के साक्षी हो और मैं स्वायम अपने पिता का वचन तुम्हारे लिए पूरा करूँगा स्वर्ग से सामर्थे पाने तक येरुशलम में ही प्रतीक्षा करते रहना परमेश्वर तुमारी रक्षा करें और आशीष्टे स्वर्ग और प्रित्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है इसलिए जाकर सब जातियों कि लोगों को शिष्य बनाओ और उन्हें पिता, पुत्र और पवित्रात्मा के दाम से बबतिस्मा दूँ और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आग्या दी हैं मानना सिखा और देखो, मैं जगत के अन्प तक सदेव तुम्हारे साथ हूँ हजारों साल पहले पवित्र शास्त्र में भविश्य वक्ताओं ने लिखा की परमेश्वर पापियों को बचाने और अपने साथ मेल मिलाप करने के लिए मसीः को भेजेंगे येश्व का जीवन स्पस्ट रीती से ये बताता है कि वो वही उद्धार करता है जिन्हें भेजने के लिए परमेश्वर ने वचन दिया भविश्य वक्ता येशाया ने कहा कि एक कुमारी गर्भवती होंगी और एक पुत्र को उत्पन्न करेंगी और ऐसा ही हुआ भी परमेश्वर के सामर्थ्य से मर्यम जो एक कुमारी थी गर्भवती हुई और उन्होंने येश्व को जन्म दिया जैसा शास्त्रवचन में लिखा है उनका अद्भुत रीती से जन्म लेना परमेश्वर की और से ये चिन्ह है कि वो बालक जो जन्मा है मसीह है जिसे परमेश्वर अपना पुत्र कहते हैं जब लोगोंने येश्व को देखा तो उन्होंने उनमें परमेश्वर के चरित्र और सामर्थ्य को देखा उन्होंने लोगों को चंगाई दी और उनके पापों को क्षमा किया उन्होंने लोगों से वादा किया कि उन्हें अनंत राज्य में स्थान मिलेगा येशु ने अपना जीवन बलिदान किया और सब मनुष्यों का दंड स्वयम सहा उन्होंने मृत्यकों में सिजी उठने के द्वारा ये प्रकट किया कि उनकी सामर्थ्य मृत्यू की सामर्थ्य से कहीं ज्यादा है। येशू जो मसी हैं, उन्होंने कहा कि मेरे पास अपने प्रान देने की भी सामर्थ्य हैं और साथ ही उसे वापस लेने की भी। उनका जीवन बिलकुल ऐसा था जैसा भविश्य वक्ताओं ने मसी के विशह में लिखा था इस बात का पक्का प्रमान कि परमेश्वर का वचन पूनत, पवित्र, सत्य और कभी ना बदलने वाला है येशू ही परमेश्वर का वचन है परमेश्वर येश्व के द्वारा अपने आपको लोगों पर प्रकट करते हैं येश्व हमें परिपून जीवन देने आए आदि में परमेश्वर ने आदम और हव्वा की रचना की थी ताकि वे उनकी उपस्थिती में आनन्द से रह सकें लेकिन उन्होंने परमेश्वर पर अविश्वास किया और उनकी आग्या को नहीं माना उस लज्जा जनक कार्य ने उन्हें परमेश्वर से दूर कर दिया पवित्र शास्त्र में लिखा है कि सभी मनुश्यों ने पाप किया है और पाप का परिणाम मृत्य है जो लोग पाप करते हैं वो परमेश्वर के साथ संगती नहीं कर सकते जिस प्रकार परमेश्वर ने एक मेंधा अबराहम के पुत्र की जगे मरने के लिए उपलब्द कराया इसी प्रकार परमेश्वर ने येशु को आदम के वंचचों की जगे मरने के लिए भेजा उन्होंने ये इसलिए किया कि जो कोई भी येशु पर विश्वास करते हैं वो उनकी उपस्थिती में आ सकते हैं इसलिए जो येशु के पीछे चलते हैं वे पाप के दंड से छोटकारा पाकर सदैव परमेश्वर के साथ रहेंगे जब येशु मुर्दों में से जी उठे तो उन्होंने अपने चेलों से कहा हर राष्ट्र में मेरे नाम से लोगों में ये प्रचार किया जाएगा कि परमेश्वर उनके अपराद ख्षमा करते हैं जो अपने पापों को छोड़ कर उनकी ओर फिरेंगे येशु ने ये भी कहा कि परमेश्वर पवित्रा आत्मा को भेजेंगे कि वे उनके चेलों के साथ रहें और उन्हें सामर्थ्य दें कि वे परमेश्वर के मार्ग पर चल सकें जब एक पापिन स्त्री ने अपने पापों से मन फिराया और यीशु के पीछे चलना शुरू किया तब यीशु ने उससे कहा तेरे पाप ख्षमा हुए तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया यीशु ने कहा जब लोग पून सच्चाई से परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो उसका प्रमान है कि परमेश्वर ने उनके अपराद ख्षमा किये जो यीशु के शिश्य बनने का निरने लेते हैं वे यीशु के साथ अपने संबंद की शुरुवात इन शब्दों के इस्तिमाल से कर सकते हैं पिता परमेश्वर आप धर्मी है मैं धन्यवाद करता हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं मुझे इस बात का पच्चतावा है कि मैंने आपकी आज्याओं को नहीं माना और आपके विरुद्ध पाप किया मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने यीशु को मेरी जगे क्रूस पर मरने के लिए भेजा और वो तीसरे दिन जी उठे मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मेरे पापों का दंड सहा मैं आपके मार्क पर चलना चाहता हूँ और यीशु को अपने उधार करता और प्रभु के रूप में ग्रहन करना चाहता हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने मेरे पापों को क्षमा किया और हमेशा के लिए अपने साथ अपने राज्य में रहने के लिए द्वार खोल दिये मैं विनंति करता हूँ कि अपना पवित्रा आत्मा मुझे दें ताकि वो मेरे साथ रहे और मुझे आपका मार्क दिखाए वो मुझे सामर्थ्य दे ताकि मैं अपने पूरे मन से आपसे प्रेम रख सकूँ ताकि मैं ऐसा जीवन जीऊं जो आपको पसंद हो और इस दुनिया में हर जगे लोग आपकी स्तुति करें आमीन येशु ने अपने शिश्यों के बारे में कहा मेरी भेड़े मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे चलती है येशु के शिश्य आपस में मिलते हैं वो हर रोज उनसे बातें करते हैं उनके वचन को पढ़ते हैं वो हमेशा उनकी शिक्षाओं को मानते हैं अनुसरन करते हैं, येशु उनके मार्क दर्शक है और परमेश्वर का आत्मा जो उनके हृदय में रहता है, उन्हें सामर्थ्य प्रदान करता है. हमेशा उसे याद रखें जो यीशु ने उनके स्वर्ग पर उठाये जाते समय कहा परमेश्वर ने मुझे समस्त स्वर्ग और प्रित्वी का अधिकार दिया है विश्वास रखें कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ इस जगत के अंत तक हूँ